देखिए क्वेश्चन देखिए क्या है, zero to pi greatest integer cot x dx denoted the greatest integer function is equal to. अब इस क्वेश्चन में एक्चुअल में आपको पता है कि greatest integer function जो है वो ब्रेक होता है लिमिट पर, यानी उसको इंटीजर देने होते हैं। अब इस क्वेश्चन को बहुत ध्यान से समझिए, मैं आपको इसकी बहुत सिंपल ट्रिक बताता हूं, आप कर लोगे। जैसे अगर मैं आपको कभी ये क्वेश्चन बोलूं कि वन टू फोर greatest integer को सॉल्व करो, तो आप क्या करते हो, इसको इंटीजर देते हो वन टू टू, फिर दोगे आप क्या टू टू थ्री, ऐसे ही दोगे बेटा, है ना, फिर दोगे थ्री टू फोर। मतलब जब जब इसके नेचर चेंज होंगे जब जब दोगे। अब जैसे यहां पर जब आप ब्रेक करोगे तो ऐसे पाई बाई फोर और भी जहां जहां इसके नेचर चेंज होंगे, अब वो एंगल ढूंढना आपके लिए मुश्किल। तो इस क्वेश्चन की सिंपलेस्ट अप्रोच क्या हो सकती है वो बता रहा हूं मैं आपको, अब समझना। सबसे पहले तो आपको ब्रेक तो ऐसे ही करना होगा। अब एक बात बताइए, इसके बीच में आप इसको नेचर को लिखते हो one d x, real line से भी सिखाया था, टू टू थ्री में लिखते हो two d x, plus three to four में आप लिखते हो थ्री डी एक्स, और जब आप इसको सॉल्व करते हो तो वन बाहर आ जाता है एक्स, और फिर अपर लिमिट और लोअर लिमिट को जब आप सब्ट्रैक्ट करते हैं, अपर लिमिट और लोअर लिमिट को जब आप सब्ट्रैक्ट करते हैं तो डिफरेंस वन आता है, तो आपको one plus two plus three मिल जाता है, राइट। अब इस क्वेश्चन को समझिए, इस क्वेश्चन की ब्यूटी को, कि मैं बताता हूं कैसे करेंगे। सबसे पहले हमारे पास एक प्रॉपर्टी है, zero to a f x d x equal to zero to a f a minus x, right. तो अगर मान लीजिए मैं आपसे बोलूं कि greatest integer x plus greatest integer minus x लिखा हो, तो इसका रिजल्ट क्या मिलेगा, इसका रिजल्ट क्या मिलेगा? तो greatest integer x plus greatest integer minus x equal to one हो, माइनस वन होता है, except x belong to integer, x integer नहीं होना चाहिए। देखिए अगर आपने टू रखा तो ऑब्वियसली टू माइनस टू जीरो हो जाएगा, थ्री रखा तो भी, फोर रखा तो भी, माइनस इवन माइनस फाइव रखा तो भी माइनस ये प्लस हो जाएगा जीरो। बट आप नॉन इंटीजर रखिए, जैसे आपने रखा सपोज टू पॉइंट फाइव, तो two point five minus two point five and this is two, और ये माइनस थ्री, देखिए माइनस वन मिला। कोई भी नंबर रख लीजिए, माइनस सिक्स पॉइंट फाइव रखा, मान लो रखा होता, माइनस माइनस प्लस हो जाएगा, ये ये मिलेगा बेटा माइनस सेवन, ये मिलेगा सिक्स, तो माइनस वन। अब आप सोचिए कि आपको हर केस में ये मिलता है माइनस वन। सोचो अगर आपको ये क्वेश्चन मैं दे दूं वन टू फोर में, समझना, फिर ये क्वेश्चन आपको एकदम इजी लगेगा, greatest integer x plus greatest integer minus x dx. अब क्या करते आप, दो तरीके हो सकते हैं करने का। पहला, एक बच्चा वन टू फोर सीधा माइनस वन लिखता क्योंकि इसका नेचर माइनस वन है, इंटीग्रेट करता माइनस एक्स मिलता, वन टू फोर, फोर रखा, फोर, फोर और ये वन, ये मिल गया थ्री।
और क्या होता अगर एक, अब आप बोलो सर ये तो आपने डायरेक्ट लिख दिया पर ब्रेक होगा, आप बीच में इसमें इंटीजर भी होंगे उस पर तो जीरो हो जाएगा। बिल्कुल सही बात है कि अगर मैं इसमें इंटीजर रखूंगा तो जीरो, पर आपको इंटीजर रखना नहीं होता। जो कंसेप्ट greatest integer का आप पढ़ते आ रहे हैं वही करना है। एक्चुअल में आपको इसको ऐसे लिखना पड़ता है वन टू टू, अगर आप करते हैं तो ऐसे करते हैं, ठीक है, plus two to three greatest integer x plus greatest integer minus x plus three to four greatest integer x plus greatest integer minus x, ऐसे लिख के आप करते हैं। अब इसका नेचर मिलता है आपको, फिर देखिए अब आप ना, अब आपको ये पता है कि लिमिट जब रखते हैं तो लोअर लिमिट से वैल्यू बड़ी होती है, अपर से छोटी, यानी आप 1.001 से लेके 1.999 तक, तक तो 1 ही मिलेगा ना, 1 से 2 में माइनस वन ही मिलेगा कि नहीं। सेम 2 से 3 में भी माइनस वन मिलेगा और 3 से 4 में भी माइनस वन मिलेगा। आप 1 से 4 सोचोगे तो आप कंफ्यूज हो जाओगे कि सर बीच में 2 आएगा तो 0 हो जाएगा, 3 आएगा तो 0 हो जाएगा, पर हम 2 3 रख ही नहीं सकते क्योंकि greatest integer function के क्वेश्चन को हम ब्रेक करके करते हैं और उसके लिए ब्रेकिंग पॉइंट होते हैं उसके इंटीजर्स। तो ये हो गया। अब आप बताइए मुझे कि अब आप जब इसको सॉल्व करते हैं तो ये माइनस वन, ये माइनस वन, ये माइनस वन, तो माइनस थ्री मिलता, जो कि आपने यहां पे भी निकाल लिया था, जो कि आपने यहां पर भी निकाल लिया था, राइट। तो अब हम डायरेक्ट भी कर सकते हैं क्योंकि हमें जितने भी हम ब्रेकिंग पॉइंट दे दें, अभी तो तीन ही है, इनफाइनाइट ब्रेकिंग पॉइंट भी हो तो minus one, minus one, minus one, minus one, ultimately minus one ही मिलेगा। तो ये काम हम इसमें भी करने वाले हैं। यानी मेरे पास देखिए क्या था, I equal to था zero to pi cot x, मैंने क्या करा zero to a f x d x equal to होता है zero to a f a minus x. तो मैंने जब ये प्रॉपर्टी लगाई तो zero to pi cot pi minus x d x, right. अब cot 180 माइनस थीटा, अब माइनस कॉट थीटा, तो आप लिखते हैं zero to pi minus cot x, right. अब मैंने कहा ये 1 है, ये 2 है, इन दोनों को ऐड कर दीजिए। तो आपने जैसे ही ऐड किया तो आप लिखते हैं zero to pi cot x plus minus cot x dx. अब देखिए इसमें भी लिमिट बहुत सारी ब्रेक होंगी जहां जहां इंटीजर मिलना है, पर एट लास्ट हर एक में माइनस वन मिलेगा। तो आप लिख सकते हो zero to pi minus one d x. तो इंटीग्रल क्या हो गया, एक्स जीरो टू पाई, यानी आपको मिल गया माइनस पाई। पर ये टू आई था, तो two I equal to minus pi, therefore I equal to minus pi by two. This is the, this is the right answer. यानी इस क्वेश्चन को अगर आप अंडरस्टैंडिंग से करेंगे तो होगा, नहीं तो ये क्वेश्चन आपको कंफ्यूज कर सकता है। नोट कर लीजिए।